Hey everyone, so आज के ये वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे टोयोटा के लेगरूम लेंप की जो फॉर्चिनर और लेजेंडर में लगता है मेरा एक लेजेंडर का comprehensive वीडियो है जिसमें बहुत सी accessories covered है बट वो वीडियो में जो accessories नहीं covered हुई थी उन accessories का मैं एक एक करके अभी वीडियो बना लेता हूँ सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते लेगरूम लेंप इसके टोटल चार बल पाते चार लेंप आते पूरे वहिकल में यहाँ पे आप देख सकते है डोर के एक side के pillar पे similarly दूसरे side के pillar पे और यह front में भी driving seat के और passenger seat के नीचे glow box area में आता है ठीक है तो आप basically इसका काम कैसे होता है इसके colors कैसे change करना हम लोग समझ लेते तो सबसे पहले आप इसको phone में download कर सकते है application को आप यहाँ पे देख सकते है Toyota legroom लें यह play store में और apple store में बहुत easily available है तो जब इसे आप click करते है जब इसको आप on करते है तो इसमें जो 5 color आता है उसको option दे देता है और on करने के लिए आप यह देख सकते है dual SPP करके जो first वाला मेरा Bluetooth है यह Bluetooth के through pair होता है इसे आपको connect करना है एक बार आप जब dual SPP connect कर लेंगे इसके जो आपको 5 colors का option है वो दिखता है अब आप जैसे ही colors पे click करेंगे आप देख सकते है पहले green था यह blue हो गया है मैं red पे click कर दिया red हो गया ठीक है लाइन है इससे आप brightness इसका कम और brightness जो जादा कर सकते हो एक से कर ना ठीक है तो similarly आपने देखा यह कैसे आप 5 के 5 color change कर सकते है मैंने जो line थी यह line को पूरी तरीके से पीछे ले लिया तो brightness एकदम कम होके बंद होगे आपको बढ़ाना है तो यह line को आप वापिस से आगे ल lamp करके play store में apple store में available है application जिसको आप download कर सकते हो download करने के बाद यह पाचो के पाचो कलर आप change कर सकते हो अब जो वीडियो मैंने बनाया daytime पे आप अगर यह night time पे बनाओगे तो definitely यह bulb का lamp का brightness आपको काफी जादा दिखेगा कुछ भी अगर आपको query आप please comment करिए मैं इसका answer कर दूँगा और इसका price detail भी मैं description में डाल दूँगा thank you so much